Pokemon Go is very updated in June, so be ready for these all updates. Hey guys, welcome to the channel we back। और guys आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं Pokemon Go के अंदर क्या updates आने वाले हैं, या फिर कहूं बहुत बड़े updates आने वाले हैं इन जून के अंदर। तो FRIENDS उसके लिए आप रेडी रहना, बताऊंगा एक एक करके कि क्या updates आने वाले हैं और आपके लिए ये जो जून का मंथ है वो कितना एक्साइटिंग हो सकता है अगर आप Pokemon Go के फैंस हैं। FRIENDS आपको शो कर दूं, FRIENDS मैंने एक अपडेट के ऊपर वीडियो बनाई थी कुछ ही दिन पहले, जिसमें मैंने आपको शो किए थे कुछ updates जो मई के अंदर आ सकते थे, लेकिन उनमें से कुछ ही updates लाइव हुए Pokemon Go के अंदर। जो मेनली बिगेस्ट अपडेट थे वो नहीं आए। तो उसका सिंपल सा यही रीज़न है FRIENDS, जो आप पूछते भी थे कि ब्रो आया नहीं अभी तक ये updates, तो मैं आपको बता दूं वो सिंपल से Pokemon Go ने ही लाइव नहीं किए। क्यों नहीं किए मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। लेकिन जून के अंदर जो 1 जून को Pokemon Go down होने वाला है, यानी कि 11:32 6:30, उस समय आप सो रहे होंगे तो कोई टेंशन नहीं है। अदर कंट्री में बात करो अमेरिका की, तो वहाँ कुछ प्रॉब्लम हो सकती है क्योंकि उस समय डे होगा। हमें कुछ बड़े updates मिल सकते हैं Pokemon Go की तरफ से। क्या बड़े updates हो सकते हैं वो हो नहीं सकते हैं, गारंटीड भी मिल सकते हैं आपको। और भी क्या updates आने वाले हैं वो बताऊंगा इस वीडियो में। So let's start friends. First of all जो updates आने वाला है, जो मेन फोकस भी है, मैंने कल वीडियो बनाई थी, आपने मुझे शो किया था, उसमें मेरा बेस्ट पोकेमोन, यानी कि मैंने अपना बेस्ट लीजेंडरी बताया था, उसमें जो तीनों ही लीजेंडरी थे zekrom, रेशिरम एंड क्योरेम। उसमें से आपके मोस्टली आया था zekrom, कुछ के क्योरेम भी था, कुछ के रेशिरम भी था। I hope कि आपके पास अभी रेशिरम होगा, नहीं होगा तो आपको पता है गिववे पर आपको पार्टिसिपेट करना है। I hope जिसे भी ज़रूरत है वो जीते इस गिववे को। नेक्स्ट टाइम और ट्राई करूंगा और भी मैं ज़्यादा पार्टिसिपेट आपको करवा सकूं, गिववे के अंदर 10 विनर्स ला सकूं, 15 विनर्स ला सकूं, जो भी कोशिश होती है मैं ज़रूर ट्राई करता हूं आप सभी के लिए। लेकिन FRIENDS zekrom आने वाला है Pokemon Go के अंदर। आने वाला क्या है, ऑलमोस्ट आ ही चुका है, यानी कि जैसे ही रेशिरम के रेड बैटल्स ऑफ होंगी, यानी कि जैसे ही वो खत्म हो जाएगा तो 5 स्टार रेड बैटल्स में zekrom आ जाएगा। वो सिंपल सी डिटेल्स है, वो मैं अभी आपको स्क्रीन पर भी शो कर रहा हूं, जो भी डिटेल्स है zekrom की। तो आप कितने एक्साइटेड हैं zekrom के लिए? मैं तो बहुत एक्साइटेड हूं, आप कितने ये जरूर बताना। एंड FRIENDS नेक्स्ट जो हमारा अपडेट निकल कर आ रहा है वो है सिंपल सा स्पॉटलाइट our का। मैं आपको बता दूं FRIENDS, स्पॉटलाइट our के ऊपर मैं भी बहुत एक्साइटेड होता हूं क्योंकि कुछ जो मेन पोकेमोन होता है वो बहुत स्पॉन होता है और चांसेस भी होते हैं कि हम शाइनी गेट कर सकें सिंपल सा। लेकिन कुछ मैं डिसअपॉइंट भी हुआ हूं इस बार के जो सिंपल सा स्पॉटलाइट our है। ऐसा क्यों है FRIENDS? क्योंकि FRIENDS स्पॉटलाइट our में इस बार आने वाले हैं क्लेफेरी, पेट्रेट, नमेल एंड क्रिकेटोट। सिंपल से FRIENDS ये पोकेमोन्स आने वाले हैं। तो क्लेफेरी तो शाइनी अवेलेबल होगी, पेट्रोट भी शाइनी अवेलेबल होगा, लेकिन जो दोनों ही और नेक्स्ट पोकेमोन्स हैं, नमेल की भी मैं बात करूं और क्रिकेटॉट की मैं बात करूं तो वो सिंपल से शाइनीज नहीं है, तो मैं थोड़ा डिसपॉइंट हूं क्योंकि सिंपल सा स्पॉटलाइट our होता है, उसमें भी अगर आप शाइनी नहीं देंगे तो अच्छा भी नहीं लगता है। लेकिन क्लेफेरी और पेट्रोट आने वाले हैं, अगर आपके पास नहीं है तो आपके बहुत बहुत बेनिफिट होगा इन दोनों के ही स्पॉटलाइट our में। I hope कि आपके ये दोनों ही या फिर मैं कहूँ चारों स्पॉटलाइट our बहुत अच्छे से जाएं। एंड FRIENDS नेक्स्ट जो अपडेट आ रहा है पोकेमॉन गो के अंदर वो है रिसर्च ब्रेक थ्रू को लेकर, यानी कि जो हम डेली का रिसर्च ब्रेक थ्रू कंप्लीट करते हैं उसमें अब आने वाला है बहुत ही शानदार पोकेमॉन FRIENDS, जिसका हमें बहुत इंतजार था। कब से मैं चाह रहा था कि ये पोकेमॉन आए, ट्रेपिंच। वो what is this, यानी कि ट्रेपिंच कैसे आ सकता है FRIENDS. मैं सॉरी मैं अभी थोड़ा हाइप हो गया। मतलब कि डेली के पूरे कंप्लीट करो 7 टास्क, उसमें कोई लेजेंडरी नहीं, और ऊपर से कौन सा पोकेमॉन दिया, one of the favourite Pokemon Trapinch, जिसका कम्युनिटी डे भी आ चुका है, जो वाइल्ड में भी अवेलेबल है, एग्स में भी अवेलेबल एंड अब रिसर्च ब्रेक थ्रू में भी अवेलेबल। सिंग्स तक ठीक था, आप कुछ लेजेंडरी दे सकते हैं। ये कुछ बातें हैं जो मुझे थोड़ा हर्ट करती हैं मैं कहूँ तो पोकेमॉन गो में, क्योंकि सिंपल से आप सभी को पता है अभी आप पोकेमॉन गो आउट ऑफ नहीं खेल पा रहे हैं, घर के बाहर नहीं जा पा रहे हैं, तो सिंपल सा एक चांस होता है कि आप research break through normally complete कर सकते हैं, शायद उसमें कोई लेजेंडरी हो। आप सिंपल सा मुझे यही रहता है कि अभी के समय पर तो कम से कम लेजेंडरी दे सकते हैं, शायद सिंपल सा आप चाहें तो रेशीराम भी दे सकते हैं, अगर कोई भी 7 डे का कंप्लीट करता है आप क्यों नहीं दे सकते हैं, अगर 1 वीक के अंदर उसे एक लेजेंडरी ही मिल जाए। तो ये थोड़ी सी बातें थी जो मुझे आपके साथ शेयर करनी थी। नेक्स्ट जो अपडेट आने वाला है FRIENDS, अपडेट नहीं कहूँगा, एक बिगेस्ट अपडेट, यस FRIENDS, क्योंकि अगर आप पोकेमॉन गो को फॉलो करते हैं बताना जरूर। कल एक सिंपल सा एक ब्रो का कमेंट आया था मुझे, उसने पूरी अपनी जर्नी बताई थी पोकेमॉन गो के अंदर कि उसने कैसे खेलना चालू किया। सिंपल सा मुझे अभी कुछ याद नहीं है, लेकिन एक वो मामा की बात कर रहा था, यानी कि मामा के घर गया था, कजिन ने उसे बताया गेम के, शायद कुछ ऐसी ही बात थी। तो मुझे वो कमेंट पढ़ के बहुत अच्छा लगा, क्योंकि हम सभी ने कुछ किसी के थ्रू ही खेलना चालू किया पोकेमॉन गो, और बहुत बहुत अच्छा लगता था जब जब हमने फर्स्ट स्टार्ट किया था पोकेमॉन गो। आपको आपकी कैसी जर्नी थी ज़रूर बताना, अगर आपसे हो सके तो आप ज़रूर बताना कमेंट में। लेकिन अगर आपने next year Pokemon Go follow किया है तो आपको बग इवेंट ज़रूर मिला होगा। एंड मैं बात करूँ the solstice event की, तो FRIENDS वो और बग इवेंट दोनों ही पोकेमॉन गो के अंदर रिटर्न आने वाले हैं। ज़्यादा अपडेट नहीं है इनके ऊपर, लेकिन पोकेमॉन गो में ये दोनों ही अपडेट जून 19 कहूँ और मैं कहूँ तो FRIENDS जून 26, तो इनके बीच ही ये दोनों updates आ जाएंगे। यानी कि बग इवेंट के लिए तो मैं बहुत ही हैप्पी हूँ, क्योंकि सिंपल सा साइथर और भी बहुत से bug type Pokemon I think कुछ नया शाइनी भी रिलीज हो सके इन दोनों ही इवेंट में। एंड FRIENDS नेक्स्ट जो अपडेट आने वाला है पोकेमॉन गो के अंदर वो है FRIENDS, अपडेट नहीं कहूँगा मैं, सिंपल सा कहूँगा कि FRIENDS पोकेमॉन गो फिस्ट आने वाला है, यानी कि जुलाई 25 एंड 26 को कहूँ तो pokemon go fest आने वाला है। I know very well कि ये जून में नहीं आएगा, जुलाई में आएगा, लेकिन FRIENDS मैं आपको बता दूं ये पूरा ग्लोबली होगा, यानी आप भी इसे खेल सकते हैं। और अगर आपको नहीं पता हो कि पोकेमॉन गो फेस्ट और सफारी जोन क्या होते हैं तो शायद मैं ट्राई करूंगा उस पर एक वीडियो बनाने की। लेकिन FRIENDS ये ऑल ओवर वर्ल्ड होगा एंड आप टिकट बाय कर सकते हैं। सिंपल सा आपको टिकट बाय करना पड़ेगा FRIENDS. अभी तक जो भी इसके प्राइस था वो अभी तक सिंपल सा फिक्स नहीं हुआ है, जब भी फिक्स होगा मैं आपको शो कर दूंगा। I think कम हो तो शायद हम भी बाय कर सकें टिकट को। और जो 2 डेज़ का ये फेस्ट इवेंट है जुलाई के अंदर, तो हम भी उसे एंजॉय कर सकें। एंड FRIENDS जो नेक्स्ट अपडेट है पोकेमॉन गो के अंदर वो है FRIENDS सिंपल सा हमारा, यानी कि गैलार पोकेमॉन के ऊपर लेकर। यानी कि FRIENDS आपको मैं बता दूं, आप सभी को पता है कि थ्रोबैक चैलेंज 2020 स्पेशल रिसर्च आने वाला है पोकेमॉन गो में, जो जून 3 को पूरा अवेलेबल हो जाएगा। एंड FRIENDS जो भी इसके updates हैं मैं ट्राई करूंगा कि एक परफेक्ट वीडियो बना सकूं आप सभी के लिए, जिसके थ्रू आप सब कुछ जान जाएं कि इसमें क्या अपडेट होगा। क्योंकि जो पिछले हमारे थ्रोबैक चैलेंज थे, यानी मैं बात करूं सिनो, जोहटो एंड सिंपल सा कैंटो रीजन के जो भी थ्रोबैक चैलेंज थे वो I hope आपके अच्छे ही गए थे। एंड FRIENDS जो ये स्पेशल आने वाला है इसमें क्या बेनिफिट होगा, इसमें क्या क्या पोकेमॉन्स मिलेंगे, बहुत बहुत से शाइनीज आने वाले हैं, गैलार पोकेमॉन आने वाले हैं। प्लस मैं बात करूँ तो गैलार शाइनीज भी आने वाले हैं FRIENDS. मैं अभी आपको स्क्रीन पर शो कर रहा हूं FRIENDS, जो भी पोकेमॉन्स वो गैलार पोकेमॉन ऐड होने वाले हैं पोकेमॉन गो के अंदर। मैं बात करूं डायरामोका का, पोनीटा की, स्लोपोक की, जिगजेगोन की, म्याउथ की, यानी कि full on updates in June के अंदर। तो FRIENDS ये कुछ updates थे जो पोकेमॉन गो के अंदर आने वाले हैं सिंपल से जून में। और जो मैंने गो फेस्ट की बात करूँ या फिर मैं बात करूँ friends Pokemon Go special throwback challenge की, तो FRIENDS उस पर मैं ट्राई करूँगा एक वीडियो बनाने की। I hope कि आपको ये वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। मैंने ट्राई किया आपको सिंपल से updates देने की। और FRIENDS ये न्यूज़ ट्राई करने में बहुत बहुत टाइम लगता है, आपके लिए ढूंढने में टाइम लगता है, दिन की 2 वीडियो बनाने में भी बहुत टाइम लगता है। तो कभी कभी ऐसा होता है कि आपके जो कमेंट्स आते हैं सभी के मैं रिप्लाई नहीं दे पाता हूँ, आप थोड़े डिसअपॉइंट भी होते होंगे, लेकिन FRIENDS उसके लिए मैं आपसे सॉरी बोलना चाहूँगा। कुछ एक कमेंट मुझसे गलती हो जाती है, कुछ छूट जाते हैं बीच में, तो उसके लिए बहुत बहुत सॉरी FRIENDS. मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। ये वीडियो कैसी लगी ये जरूर बताना मुझे कमेंट बॉक्स में। सो FRIENDS इस वीडियो में इतना ही, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए we back family को we back की तरफ से बाय।